चलिए शुरू करते हैं बेटा। आज हम फ़ंक्शन स्टार्ट करेंगे। रिलेशंस एंड फ़ंक्शंस में हमने रिलेशन कंप्लीट कर लिया। फ़ंक्शंस का मतलब क्या है वो ध्यान दीजिए। कॉपी का टाइम मैं दूँगा, पहले मैं पूरा लिखूँगा, उसके बाद आप कुछ लिखिएगा। फ़ंक्शंस, फ़ंक्शन होता क्या है? हर फ़ंक्शन कोई ना कोई रिलेशन ही होता है। So every function is a relation. Her function कोई ना कोई रिलेशन ही होता है, बट सारे रिलेशंस फ़ंक्शन नहीं होते। For a function, for a relation to be a function, उसको दो कंडीशन सेटिस्फाई करनी चाहिए। नंबर वन, पहली condition, one pre image must not have two images. एक प्री इमेज की दो इमेजेस नहीं हो सकती। याद है ना प्री इमेज इमेज रिलेशंस में ए से बी का कोई रिलेशन है तो ए के एलिमेंट्स जो बी से रिलेटेड हो उनको क्या बोलते हैं? प्री इमेजेस। और जो बी के एलिमेंट्स ए से रिलेटेड होते हैं उनको क्या बोलते हैं? इमेजेस। सो एक प्री इमेज की दो इमेजेस अगर हैं तो वो फ़ंक्शन नहीं है। रिलेशन है बट वो फ़ंक्शन नहीं है। हाँ, उल्टा हो सकता है। उल्टा होने का मतलब ये पॉसिबिलिटी है कि दो प्री इमेज की एक इमेज हो, yes that is a possibility, but एक प्री इमेज की दो इमेजेस पॉसिबल नहीं है। अभी इसका मैं एग्जाम्पल भी देता हूँ। जैसे फ़ंक्शन को हम ऐसे लिखते हैं एफ एक्स, इसमें एक्स की possible values, possible values of x ये डोमेन में आ जाती हैं। मतलब पॉसिबल वैल्यूज ऑफ एक्स होंगी प्री इमेजेस, और जो इनका रिजल्ट निकलेगा ये रेंज में आ जाता है, मतलब ये इमेजेस होती हैं।
किसी भी फ़ंक्शन में x की जो आप वैल्यूज़ डालते हो, वो क्या हो जाता है? डोमेन वाला पार्ट मतलब वो प्री इमेजेस होती हैं, और जो f के आंसर्स आते हैं, वो क्या हो जाता है? इमेजेस होती हैं। जैसे सपोज़ करो fx मैंने बोला x square है। अगर मैं x की जगह टू डालता हूँ तो fx का आंसर कितना आएगा? फोर। अगर मैं x की जगह माइनस टू डालता हूँ, तब भी fx का आंसर कितना आएगा? फोर। हाँ कि ना?
Yes sir.
सो, यानी यानी दो प्री इमेजेस हैं टू और माइनस टू उनकी एक इमेज है four.
Yes sir.
Minus two and plus two उनकी एक इमेज है four which is absolutely possible but suppose function मैंने लिया रूट एक्स मैंने x की जगह फोर डाला। आप एफ़ एक्स अगर लिखते हो प्लस माइनस टू तो that is incorrect आपको एफ़ एक्स सिर्फ़ प्लस टू लिखना होगा। क्यों? अगर मैंने प्लस माइनस टू लिखा, इसका मतलब एक प्री इमेज फोर के लिए दो इमेजेस हो गई विच इज़ नॉट पॉसिबल तो ये फ़ंक्शन ही नहीं रहेगा। इसीलिए जब भी हम स्क्वायर रूट करेंगे तो आंसर सिर्फ़ पॉजिटिव लेंगे, नेगेटिव आंसर नहीं लेंगे। इसका एक और एग्जांपल जो आपने अभी कुछ दिन पहले ही पढ़ा इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री में। साइन इनवर्स हाफ़ अगर मैं करता हूँ, साइन इनवर्स हाफ़, साइन की पॉजिटिव वैल्यू फ़र्स्ट क्वाड्रेंट और सेकंड क्वाड्रेंट दोनों में होती है। अगर मैं फ़र्स्ट क्वाड्रेंट का आंसर लेता हूँ तो मैं इसको लिख सकता हूँ साइन की वैल्यू हाफ़ कब होती है फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में? Pi by pi by six.
Six.
और अगर मैं सेकंड क्वाड्रेंट में लेता हूँ तो कितनी हो जाएगी? Five pi by six, pi minus pi by six. अगर ये लिख रहा हूँ तो ये गलत है। इसीलिए हम प्रिंसिपल रेंज डिफाइन करते हैं, जिससे कि हम सिर्फ़ एक ही इमेज मिले, क्योंकि अगर मोर देन वन इमेजेस होंगी तो वो इनवर्स फ़ंक्शन एग्जिस्ट ही नहीं करेगा। मतलब हमें सिर्फ़ पाई बाई सिक्स लेंगे तभी आंसर काउंट होगा। अगर मैं फाइव पाई बाई सिक्स भी काउंट करता हूँ तो वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन ही एग्जिस्ट नहीं करेगा, क्योंकि इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन सिर्फ़ कोई या कोई भी फ़ंक्शन की मल्टीपल, एक प्री इमेज की मल्टीपल इमेजेस नहीं हो सकती। सो, अगर मैं फ़र्स्ट वाली सिचुएशन लेता हूँ, किसी भी क्वाड्रेंट में देखता हूँ, तो वो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन डिफाइंड ही नहीं होगा। तो वो डिफाइंड कब होगा? जब आप सिर्फ़ एक ही आंसर लो। इसीलिए आपको ध्यान होगा, मैंने हमेशा क्या लिया था, फ़र्स्ट क्वाड्रेंट में सब पॉजिटिव होते थे, फिर नेगेटिव के लिए मैं ढूंढता था कि सेकंड क्वाड्रेंट में लूँ या फोर्थ क्वाड्रेंट में लूँ कंसेक्यूटिव के लिए, प्रिंसिपल प्रिंसिपल रेंज के लिए। तो इसीलिए मैंने आपको बोला था कि दो क्वाड्रेंट्स का कॉम्बिनेशन जिसमें एक में पॉजिटिव वैल्यूज सारी कवर हो जाए, दूसरे में नेगेटिव कवर हो जाए। दो बार पॉजिटिव कवर नहीं करोगे, क्योंकि अगर दो बार पॉजिटिव कवर करोगे तो इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फ़ंक्शन ही एग्जिस्ट नहीं करेगा। समझ में आ गई ये बात? तो पहला रूल और बहुत इंपॉर्टेंट रूल, किसी भी रिलेशन के फ़ंक्शन होने के लिए one pre image must not have Two और मोर देन टू इमेजेस, एक से ज्यादा इमेज नहीं होनी चाहिए। प्लीज यहाँ तक पहले कॉपी कीजिए। क्लियर बेटा? आगे देखिए, दूसरी कंडीशन क्या है? अगर कोई फंक्शन ए से बी में डिफाइंड है, if a function, इसको ऐसे लिखते हैं, is defined f A to B, तो ये ए क्या हो जाता है? डोमेन, और बी क्या हो जाता है? कोडोमेन। रेंज जो है वो कोडोमेन का पार्ट होती है। अगर कोई फंक्शन ए टू बी में डिफाइंड है, then there must not be, must not be any element in A which does not have an image. A में ऐसा कोई एलिमेंट नहीं होना चाहिए जिसकी इमेज ना हो, इसीलिए मैंने उसे डोमेन बोला। आपको डोमेन याद है, रिलेशंस में मैंने एक्सप्लेन किया था। डोमेन क्या होता है? सेट ऑफ प्री इमेजेस। यहाँ मैं क्या बोल रहा हूँ, डोमेन ए है, मतलब ए के सारे एलिमेंट्स प्री इमेजेस हैं, कोई भी एलिमेंट छूटना नहीं चाहिए। अगर कोई एलिमेंट छूट रहा है इसका मतलब वो फंक्शन ही नहीं है। सो फंक्शन, किसी भी रिलेशन के फंक्शन होने की दो क्राइटेरिया जरूर फॉलो होने चाहिए। पहला क्राइटेरिया कि एक प्री इमेजेस, एक प्री इमेज की दो इमेजेस ना हो। दूसरा क्राइटेरिया, दूसरा बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया कि डोमेन साइड पे ए पे कोई भी ऐसा एलिमेंट ना हो जिसकी जो प्री इमेज ना हो, मतलब हर एक की कुछ ना कुछ इमेज होनी चाहिए। क्या ये क्लियर है सबको यहाँ तक? रिदम, हरजस,
Yes.
दिशा, धीरज, भौमिक, अंशुल, बाकी सबको भी क्लियर है?
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Okay, आगे देखो, ये दो कंडीशंस हो गई।
Yes sir.
अब बात आती है फंक्शंस में हम डोमेन एंड रेंज कैसे निकालें। अब इस पे आ जाओ, domain and range of a function कैसे निकालोगे? Domain and range of a function. Domain of a function, अगर एफ फंक्शन मैंने डिफाइन किया A to B, f x is equal to something something है, कुछ कुछ भी है। ए क्या होता है? डोमेन, मतलब हमें एक्स की पॉसिबल वैल्यूज देखनी होंगी। So possible values of x, ये हो जाता है domain of a function. Possible answers of f x, ये हो जाता है रेंज। निकालें कैसे डोमेन एंड रेंज, निकालें कैसे किसी भी फंक्शन की? To find domain we look for the restrictions in the values of x. हम देखते हैं x क्या नहीं हो सकता, उसको छोड़ के बाकी सब कुछ हो सकता है। सो, कभी भी किसी फंक्शन का आपको डोमेन निकालना हो, रियल वैल्यूड फंक्शन का डोमेन निकालना हो, तो उसमें हम ये देखते हैं कि x की क्या पॉसिबल वैल्यू नहीं हो सकती, उसको छोड़ के बाकी सब ले लेंगे। अभी एग्जाम्पल के फॉर्म में भी करा दूंगा। To find range take f x equal to y, then represent x in terms of y, then look for the restriction of in the value of y, कि y क्या नहीं हो सकता, उसको छोड़ के बाकी सब हो सकता है। जैसे एग्जाम्पल देखो, सपोज मेरे पास एक फंक्शन है x upon x minus one, ये मुझे फंक्शन दिया x upon x minus one, मुझे बोलता है इसका डोमेन और रेंज निकालो। जब इसके डोमेन एंड रेंज की बात करूंगा तो मैंने क्या बोला, डोमेन के लिए हम देखते हैं कि x क्या नहीं हो सकता, कभी भी फंक्शन नॉट डिफाइंड नहीं होगा तो x minus one zero नहीं हो सकता, हाँ कि ना?
Yes sir.
So इसका मतलब x one नहीं हो सकता, x
Yes sir.
Yes.
One नहीं हो सकता तो इसका डोमेन कितना हो गया, any real number except one, कोई भी रियल नंबर हो सकता है बस वन नहीं होगा, ये इसका डोमेन आ गया। दूसरा रेंज के लिए क्या करोगे, रेंज के लिए let f x equal to y, f x को मैं y के इक्वल ले लूंगा, y आ गया x upon x minus one, मैंने यही बोला take f x equal to y। अब x निकालो y की टर्म्स में, क्रॉस मल्टीप्लाई करके x सॉल्व करो, x y minus y is equal to x, x वाली टर्म्स इकट्ठी करो, y plus y minus one, equal to y. मेरे पास आया x आ गया y upon y minus one, isn't it? मतलब अब y minus one zero नहीं हो सकता, तो y क्या नहीं हो सकता, वन नहीं हो सकता। तो इसकी रेंज क्या हो गई? इसकी रेंज हुई any real number except one. समझ में आ गई बात सबको? डोमेन और रेंज कैसे निकालना है? ये एक एग्जांपल, अभी ऐसे काफी सारे ले रहा हूँ एग्जांपल, पहले यहाँ तक कॉपी करो, कोई स्टेप नहीं समझ में आता तो पूछो, दोबारा एक बार लॉजिक समझ लो। फंक्शंस की टर्म्स में x की पॉसिबल वैल्यूज वो क्या हो जाती है डोमेन, fx के पॉसिबल आंसर्स वो क्या हो जाता है रेंज। X वाली साइड पे, डोमेन वाली साइड पे कुछ खाली नहीं छूटना चाहिए और एक प्री इमेज की दो इमेजेस नहीं होनी चाहिए, तभी वो फंक्शन होगा, अदरवाइज वो रिलेशन की कैटेगरी में आ जाएगा। कॉपी कर लीजिए,
That's all.
बाकी सबका भी हो गया। आगे देखिए, सपोज कीजिए अब आपके पास और एग्जाम्पल्स इसके लेता हूँ। आपको बोला f x is equal to x minus two upon x minus three into x minus one, ये दिया हुआ है। अब क्या करोगे, अगेन डिनोमिनेटर जीरो नहीं हो सकता, न्यूमरेटर कुछ भी हो does not matter, denominator zero नहीं हो सकता, मतलब x minus three can not be equal to zero and x minus one can not be equal to zero. What does this mean? That it means x cannot be equal to 3 and it cannot be equal to 1. Yes or no?
Yes.
So मतलब डोमेन क्या हुआ? इसका डोमेन हो गया any real number except 1 and 3. आ जाते हैं इसकी रेंज पे। इसकी रेंज के लिए क्या करोगे? Let fx equal to y. So y कितना हुआ? X minus 2 upon x minus 3 into x minus 1. ये मनगढ़ंत क्वेश्चन था, इसकी रेंज थोड़ी लंबी हो जाएगी क्योंकि क्वाड्रेटिक बनेगा, फिर उसको सिंप्लीफाई करना पड़ेगा। चलो करते हैं, कोई बात नहीं। मेरे पास आया x square y minus four x y plus three y equal to x minus two. Yes और नो?
Yes sir.
सबको लेफ्ट साइड पे ले जाओ। X square y plus y into minus one minus four x, x वाली टर्म्स इकट्ठी करनी थी, plus x into Minus one minus four y plus three y plus two equal to zero. मानते हो बेटा?
Yes sir.
मानते हो सारे? अब x की वैल्यू क्या होगी? X की वैल्यू क्या होगी? उसके लिए डिस्क्रिमिनेंट इस इक्वेशन का greater than equal to zero होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? रियल वैल्यू के लिए, नहीं तो Non real values आ जाएंगी।
Yes sir.
तो b square minus four a c greater than equal to zero. इधर से आप y की रिस्क निकाल सकते हो। थोड़ा मनगढ़ंत क्वेश्चन था इसीलिए थोड़ा अजीब सा हो गया, बट लॉजिक समझ में आ गया सबको कैसे खेलना है। हो सकता है आंसर पॉइंट्स में आए, ठीक है।
Yes sir.
और एग्जाम्पल देखो, फिर इकट्ठे कॉपी करना। सपोज आपके पास हो f x is equal to root of x minus three, ये फंक्शन है। अब रूट के अंदर हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए, रूट के अंदर माइनस तो नहीं हो सकता,
Yes sir.
Root के अंदर नेगेटिव होगा तो इमेजिनरी नंबर बन जाएगा। सो x minus three क्या होना चाहिए, greater than equal to zero. इसका मतलब x क्या होना चाहिए, greater than equal to three. तो डोमेन क्या हो गया, इसका डोमेन हो गया थ्री टू इंफिनिटी। अब देखो थ्री पे क्लोज्ड इंटरवल लगाया क्योंकि थ्री इंक्लूडेड है, इंफिनिटी कभी इंक्लूडेड नहीं होता, इंफिनिटी पे हमेशा ओपन इंटरवल आएगा। इसी तरह इसकी रेंज निकालनी है तो let f x equal to y, मानते हो यहां तक y positive होना चाहिए। पहली कंडीशन तो ये सीधी सीधी आ गई बिना कुछ सॉल्व करे। क्यों? मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि जब हम रूट लेते हैं तो आंसर सिर्फ कौन सा कंसिडर करते हैं, पॉजिटिव, नेगेटिव आंसर कभी नहीं लेते। तो रूट का रिजल्ट हमें क्या लेना होगा, पॉजिटिव। अब x निकालो, स्क्वायरिंग करो, y square is equal to x minus three, x आ गया थ्री प्लस वाई स्क्वायर। कोई और कंडीशन नहीं, थ्री प्लस वाई स्क्वायर तो कुछ भी हो सकता है, कभी not defined नहीं होगा, सिर्फ एक कंडीशन आई तो इसका रेंज क्या हो गया, इसकी रेंज हो गई जीरो टू इंफिनिटी। दोबारा समझो, डोमेन सबको क्लियर है। डोमेन में हमने क्या किया, under root of x minus three था, अंडर रूट में अंदर, रूट के अंदर कभी भी नेगेटिव नहीं हो सकता, रूट के अंदर सिर्फ पॉजिटिव होगा। सो एक्स माइनस थ्री क्या हो गया, greater than equal to zero, तो एक्स आ गया greater than equal to three, तो डोमेन क्या हो गया, थ्री टू इंफिनिटी। रेंज के लिए क्या करोगे आप, रेंज के लिए एफ एक्स को वाई ले लो, वाई आ गया root of x minus three, root का रिजल्ट हमेशा आपको पॉजिटिव लेना होता है, तो एक कंडीशन आ गई कि वाई पॉजिटिव होना चाहिए। दूसरी कंडीशन के लिए स्क्वायरिंग करी, एक्स निकाला, एक्स कितना आया, वाई स्क्वायर प्लस थ्री, जो कि कभी भी not defined नहीं होता, तो इधर से कोई और कंडीशन नहीं आई, सिर्फ एक ही कंडीशन आई कि y greater than equal to zero. तो ओवरऑल रिजल्ट क्या हुआ, zero to infinity, zero closed interval पे।
ठीक है बेटे, सबको समझ में आ गया? दिशा दिशा, रिदम
यस.
Yes sir.
और एग्जाम्पल देखो एक, इसी में ही अगर होता सपोज एक, एक और एग्जाम्पल एफ एक्स दिया होता one upon under root x minus one. अब डोमेन के लिए क्या करते हैं, एक तो रूट है तो अंदर पॉजिटिव होना चाहिए, दूसरी बात डिनोमिनेटर में है तो इक्वल टू जीरो नहीं हो सकता। तो अब क्या आ गई condition, x minus one greater than zero, तो condition I x greater than one, domain हो गया वन टू इंफिनिटी। अब वन पे क्या आ गया, ओपन इंटरवल। ठीक, रेंज के लिए क्या करोगे, let f x equal to y, y है one upon under root of x minus one, root के अंदर पॉजिटिव, रूट का आंसर सिर्फ पॉजिटिव होना चाहिए, यहां से आ गया कि वाई पॉजिटिव चाहिए। स्क्वेयरिंग करो, एक्स आ गया one by y square plus one, ये आ गया one plus y square by y square. यहां से पता लगा कि वाई स्क्वायर जीरो नहीं हो सकता क्योंकि डिनोमिनेटर में है। सो दोनों कंडीशन पॉजिटिव भी होना चाहिए, जीरो भी नहीं हो सकता, इसका मतलब y ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए, मतलब रेंज क्या हो गई, जीरो टू इंफिनिटी। ठीक है, यहां तक कॉपी करो। हाँ जी, क्या कह रहे थे बेटे रिदम?
सर फिर y सिर्फ ग्रेटर तो ग्रेटर नहीं होगा, लाइक आपने y greater than equal to लिखा है ना, तो डिनोमिनेटर में मतलब अगर जीरो होगा तो
y डिनोमिनेटर में था उस स्टेप में, फिर हम y की बात कर रहे हैं, x की बात कर रहे हैं, फिर y की बात तो आगे आएगी ना जब वो डिनोमिनेटर में आएगा, अभी थोड़ी ना y denominator में, y तो अभी न्यूमरेटर में।
नहीं y ओके
ठीक है, रूट किया, रूट किया तो रूट का आंसर पॉजिटिव लेना होता है, उसमें जीरो भी इंक्लूडेड हो गया। अब आगे देख लिया कि जीरो नहीं हो सकता तो हमने कहा हटा दिया उसको जीरो को, तो आंसर ओवरऑल रिजल्ट क्या हो गया, zero to infinity open interval.
Okay.
ठीक है, कॉपी कीजिए, कोई स्टेप नहीं समझ में आता तो पूछिएगा, और करूंगा अभी एग्जाम्पल्स में।
Done sir.
समझ में आ गया सबको? और एग्जाम्पल्स देखिए, सपोज आपके पास होता f x is equal to, let's say root x plus one upon x minus one. Suppose ये दिया होता under root x plus one upon x minus one, suppose ये दिया हुआ है रूट के अंदर। अब आप क्या करोगे, अगेन मैंने क्या बोला, दो चीजें जब पॉजिटिव हैं, जब दो रूट के अंदर कोई चीज है तो वो क्या होनी चाहिए, हमेशा पॉजिटिव होनी चाहिए। So x plus one upon x minus one आपको greater than equal to zero चाहिए, हाँ कि ना?
अब अगर x plus one upon x minus one आपको greater than equal to zero चाहिए, दो चीजों का डिवीजन पॉजिटिव चाहिए, तो यानी दोनों पॉजिटिव होने चाहिए, दोनों नेगेटिव होने चाहिए। सो पहला केस बनेगा दोनों पॉजिटिव, दूसरा केस बनेगा दोनों नेगेटिव। आपने कोई चीज नोटिस की? मैंने क्या किया, एक में ग्रेटर देन इक्वल टू लगाया, एक में ग्रेटर देन लगाया, एक में लेस देन इक्वल टू लगाया, एक में लेस देन लगाया। वो क्यों? क्योंकि वो डिनोमिनेटर वाली टर्म है, डिनोमिनेटर वाली टर्म इक्वल टू जीरो नहीं हो सकती। क्या ये बात समझ में आ गई सबको?
Yes sir.
Yes sir.
अब यहां से आया x greater than equal to one and x greater than one, sorry minus one, x greater than equal to minus one and x greater than minus one और x less than equal to minus one and x less than one.
Sir minus one.
मतलब नंबर लाइन बनाओ, zero one minus one minus two two, x greater than equal to minus one तो माइनस वन से बड़ा, और greater than minus one, one से बड़ा, ग्रेटर देन वन, मतलब कॉमन रीजन क्या हो गया, वन टू इंफिनिटी। तो इसका यहां से आंसर आया one to infinity, open interval. और मतलब होता है यूनियन। दूसरी टर्म पे आओ, यहां पे क्या हुआ, zero minus one one two minus two, x less than equal to minus one, x less than one. तो कॉमन रीजन क्या हुआ, कॉमन रीजन हुआ less than equal to minus one, तो यहां से आया minus infinity to minus one और माइनस वन पे क्लोज्ड इंटरवल। तो यानी इसका डोमेन क्या हुआ, इसका डोमेन हुआ minus infinity to minus one union one to infinity. बात समझ में आई?
सर बीच वाली वैल्यू एक्सक्लूड कर देंगे।
बीच वाली खत्म बेटा, वो है नहीं ना, कॉमन रीजन नहीं है ना, और तो नहीं है ना, ठीक है।
Yes sir.
ये हो गया सब, ये हो गया इसका।
Yes sir.
और एग्जाम्पल इसमें देखो, अगर इसमें रेंज निकालनी हो, रेंज के लिए क्या करोगे, इसको y ले लोगे, तो यहां से तो पता लग गया कि y पॉजिटिव होना चाहिए। अब स्क्वायरिंग करो, y square is x plus one upon x minus one, x y square minus x is equal minus y square is equal to x plus one. So x वाली टर्म्स इकट्ठी करो, One plus y square. So x आ गया one plus y square upon y square minus one, मतलब y square minus one zero नहीं हो सकता, तो y जो है वो प्लस माइनस वन नहीं हो सकता, मानते हो?
Yes sir.
Minus one तो वो ऑलरेडी नहीं है, मतलब वो प्लस वन भी नहीं हो सकता। तो इसकी रेंज क्या आई? इसकी रेंज आई zero to infinity except one, ये इसकी रेंज आ गई। बात समझ में आई?
Yes sir.
क्योंकि ये सारी, ये दोनों कंडीशन सेटिस्फाई करवानी है। पहली कंडीशन क्या है कि y पॉजिटिव चाहिए, दूसरी कंडीशन क्या है कि y ना तो माइनस वन होना चाहिए ना प्लस वन होना चाहिए। तो पॉजिटिव में प्लस वन हटा दो, आ गई दोनों कंडीशन सेटिस्फाई हो गई, तो आंसर क्या हुआ? जीरो टू इंफिनिटी, जीरो पे क्लोज्ड इंटरवल होगा, एक्सेप्ट, एक्सेप्ट वन। क्लियर है बच्चा? समझ में आया सबको?
सर डाउट है।
बोलो
यहाँ पे हमने y is equals to plus minus one ले लिया, लेकिन ऊपर कहा था कि हम सिर्फ पॉजिटिव वैल्यू लेते हैं।
बेटा। वो बोल तो दिया मैंने कि नेगेटिव नहीं ली, हटा तो दिया उसको नेगेटिव को, क्योंकि वो यूज ही नहीं हुई ना।
सर ये इस कंडीशन में मतलब आपने y square y equals to plus minus one ले लिया, लेकिन ऊपर f x, f x, f of x is equals to x square में आपने सिर्फ
उस बेटे उसको मैंने कंडीशन में बता तो दिया कि वो कंडीशन ले रहा हूं मैं, यहां तो सिर्फ मैं इक्वेशन सॉल्व कर रहा हूं ना। अगर बाई चांस सिर्फ प्लस माइनस वन ही आता आंसर तो मैं माइनस वन को ओमिट कर देता, क्योंकि मेरी कंडीशन में था कि y पॉजिटिव होना चाहिए।
ओके सर,
ठीक है, देखो दो इक्वेशंस है। सपोज मैं लिखता हूं y इक्वल टू रूट फोर और मैं लिखता हूं y square equal to four, दोनों में क्या फर्क है? मैंने बोला y इक्वल टू रूट, बहुत ज्यादा फर्क है।
कुछ भी नहीं।
Y equal to root four is a linear equation, answer सिर्फ होगा plus two. Y square equal to four is a quadratic equation, there will be two answers, plus two and minus two. दोनों में फर्क है। समझ में आई बात? क्वाड्रेटिक इक्वेशन के दो रिजल्ट्स होते हैं, लीनियर इक्वेशन का you got only one result. So y equal to root 4 is a linear equation in y, you will have the only result equal to 2. But y equal to y square equal to 4 will have two results because it's a quadratic equation. So you have the result plus minus 2. Now in this situation I am only taking the positive value, so I have to omit negative also. तो वो अपने आप हटा दिया मैंने। ठीक है, यहां तक करिए, एक और करूंगा ऐसा। हो गया बेटा, एक और देखिए ऐसा। सपोज आपको बोला y equal to या fx equal to under root of Nine minus x square क्या करोगे? नाइन माइनस एक्स स्क्वायर क्या चाहिए आपको? पॉजिटिव चाहिए। अब इनइक्वालिटी ऐसे सॉल्व नहीं होती, आपको फैक्टराइज करना पड़ेगा। ये हो गया three minus x into three plus x. दो चीजों का प्रोडक्ट पॉजिटिव कब होता है? जब दोनों पॉजिटिव हो या फिर दोनों negative. So three minus x greater than equal to zero and three plus x greater than equal to zero, या फिर दोनों negative, three minus x less than equal to zero and three plus x less than equal to zero. मानते हो बेटा? यहाँ तक कोई शक है किसी को? कोई डाउट किसी को यहाँ तक?
नो सर।
अब यहाँ से आया मेरे पास x less than equal to three and x greater than equal to minus three, तो माइनस थ्री से थ्री तक। इधर से देखते हैं, x greater than equal to three and x less than equal to minus three, which is not possible. There is no number which is greater than three and less than minus three. तो सिर्फ ये आ गया domain minus three to three. Range निकालते हैं इसकी। एफ एक्स को वाई ले लो, बिना कुछ करे पता लग गया कि वाई पॉजिटिव होना चाहिए। आगे कंडीशन देखते हैं, y square is nine minus x square, x आ गया under root of nine minus y square. अब nine minus y square positive चाहिए, रूट के अंदर पॉजिटिव होना चाहिए, बिल्कुल सेम कंडीशन है, तो यहाँ से आंसर भी बिल्कुल सेम आएगा, माइनस थ्री टू थ्री। तो दोनों की कॉमन कंडीशन क्या हो गई, जीरो टू थ्री, तो इसकी रेंज क्या हुई, जीरो टू थ्री। सबको समझ में आ गया बेटा अच्छे से? क्लियर? सबको एकदम क्लियर है? प्लीज लिखिए। अब मैं ग्राफ से समझाऊँगा,
सर हमने नाइन माइनस एक्स के में एक्स पर दूसरी साइड का शिफ्ट करें करा।
करेंगे तो सही बेटा। नाइन माइनस एक्स स्क्वायर, अच्छा आप, अ, स्टार्टिंग में बोल रहे हो nine minus x square greater than equal to Zero में?
yes sir.
क्या आप बेटे क्वाड्रेटिक इनइक्वालिटी को कभी भी ऐसे सॉल्व नहीं करते कि उधर ले जाओ रूट कर दो।
यस।
इक्वल, इक्वल वाली इक्वेशन थोड़ी ना है, इनइक्वेशन है, इनइक्वालिटी है। इनइक्वालिटी हमेशा फैक्टराइजेशन से सॉल्व होती है, अगर क्वाड्रेटिक क्यूबिक कुछ भी हो। वो सिर्फ लीनियर में आप करते हो, लेफ्ट ले जाना राइट ले जाना, क्वाड्रेटिक में कभी नहीं करते। हो गया बेटा?
Yes sir.
अब किसी भी, किसी भी ग्राफ से कैसे डोमेन एंड रेंज निकालते हो वो देखो।
Yes sir.
ग्राफ से डोमेन एंड रेंज कैसे निकालते हो आपको सर इसका यूज कहाँ आएगा, अभी भले ही ना आए आगे आएगा। तो मैं फंक्शंस ओवरऑल करा रहा हूँ, जो रिलेशन फंक्शन में यूज होता है वो तो करा ही रहा हूँ, साथ में मैं आगे भी, आगे भी रिलेशन फंक्शंस को यूज करेंगे, तो अभी आपको वो सारी एक्सप्लेनेशन फंक्शंस की एक साथ कर रहा हूँ। ग्राफ में प्रोजेक्शन along x axis ये होती है domain. Projection along y axis ये हो जाती है रेंज। मतलब सपोज करो ये कोई ग्राफ है बच्चा एफ एक्स और एक्स के बीच में, एफ एक्स है वाई और एक्स के बीच में, और graph let suppose is something like this. थोड़ा और चेंज करते हैं, रुको। ग्राफ इज लेट सपोज ऐसे जा रहा है और यहां से ऐसे ऊपर जा रहा है, ऐसा कोई ग्राफ है। सो एक्स एक्सिस में कहां कहां ये प्रोजेक्शंस इसकी आ जाती हैं? एक्स एक्सिस पे कोई भी रियल नंबर पे आ रहा है ना, एक्स एक्सिस पे कोई भी रियल नंबर पे आ रहा है, आगे जाता जाएगा, एक्स प्रोजेक्शन बढ़ती जाएगी, हाँ कि ना? तो ये क्या होगा, जो एक्स प्रोजेक्शन है इसको बोलेंगे डोमेन। और वाई एक्सिस पे कहां प्रोजेक्शन आ रही है, सपोज ये ये वाला point y equal to three है, सो वाई एक्सिस पे projection y equal to three के ऊपर ही आएगी, चाहे इधर से लूं चाहे इस तरफ से लूं, कभी भी थ्री से नीचे की वैल्यू तो नहीं आएगी ना, तो इसकी रेंज क्या हो जाएगी, थ्री से लेकर इंफिनिटी तक, ये सारी वैल्यूज। सो एक्स एक्सिस पे जहां पे ग्राफ प्रोजेक्ट कर दे वो क्या हो जाता है डोमेन, जहां एक्स एक्सिस पे प्रोजेक्शंस आए वो क्या होता है डोमेन, और जहां वाई एक्सिस पे प्रोजेक्शंस आए वो क्या होता है रेंज। जैसे डिफरेंट टाइप्स ऑफ ग्राफ्स देखिए। नंबर वन, सबसे पहला, अगर आपके पास कांस्टेंट फंक्शन है, कांस्टेंट फंक्शन का मतलब क्या हुआ, जिसकी वैल्यू सेम हो। मैंने लिखा f x equal to k, कुछ भी हो सकता है, थ्री हो, फोर हो, फाइव हो, कुछ भी हो। तो ये ग्राफ कैसा बनेगा इसका, ये एफ एक्स, ये एक्स, एक्स की कुछ भी वैल्यू हो, एफ एक्स का आंसर हमेशा वो के ही रहेगा ना, तो स्ट्रेट लाइन ग्राफ बनेगा, ये के हो जाएगी। तो इसकी डोमेन क्या होगा, इसका डोमेन होगा एक्स की कुछ भी वैल्यू डल सकती है, सो डोमेन हो गया एनी रियल नंबर, और रेंज क्या हो गई, आंसर हमेशा के आएगा, सिर्फ एक ही है वैल्यू।
Suppose f x equal to three होता तो आंसर हमेशा थ्री आएगा, तो रेंज क्या हो गई? थ्री, ओनली थ्री, और डोमेन क्या हो गया? एनी रियल नंबर, एक्स की जगह कुछ भी डल सकता है। ग्राफ पे भी देखो, आप प्रोजेक्शन लोगे तो एक्स में हर तरफ आएगा, तो एक्स की कोई भी वैल्यू हो सकती है। वाई का आंसर सिर्फ कौन सा आएगा? जहां पे वो थ्री, जिस पॉइंट पे वो जाके मीट कर रहा है। तो रेंज क्या हो गई? सिर्फ वो कांस्टेंट नंबर, और डोमेन क्या हो गया? एनी रियल नंबर। क्या ये बात समझ में आ गई सबको? पहला फंक्शन क्लियर है?
Yes, yes sir.
दूसरा, इसको बोलते हैं कांस्टेंट फंक्शन। कांस्टेंट फंक्शन नाम से ही क्लियर है। नहीं, कांस्टेंट तो बता दिया, सॉरी मैंने। सेकंड पे आते हैं। सेकंड है हमारा आइडेंटिटी फंक्शन। आइडेंटिटी फंक्शन कौन सा होगा? आइडेंटिटी फंक्शन हम डिफाइन करते हैं f x equal to x, जो x की वैल्यू वही एफ एक्स का आंसर, जो x की वैल्यू वही एफ एक्स का आंसर। तो x zero तो f x zero, x one तो f x one, x two तो f x two, x three तो एफ एक्स थ्री, इसी तरह माइनस में। इसका डोमेन क्या हो गया? इसका डोमेन हो गया एनी रियल नंबर, और इसकी रेंज क्या हो गई? एनी रियल नंबर। आप खुद देखो, एक्स प्रोजेक्शन कोई भी पॉइंट हो सकता है, वाई प्रोजेक्शन कोई भी पॉइंट हो सकता है, पॉजिटिव में नेगेटिव में। सो, इसका भी डोमेन क्या हो गया? रियल नंबर, इसकी रेंज भी क्या हो गई? Real number. सिमिलरली आइडेंट, अभी टाइम दूंगा बाद में, पहले समझ लो। थर्ड आपके पास है पॉलिनोमियल फंक्शन। नाम कभी भी ये यूज हो सकते हैं फंक्शंस के। पॉलिनोमियल फंक्शन कौन सा होता है? पॉलिनोमियल फंक्शन होता है f x is equal to a naught plus a one x plus a two x square plus a three x cube and so on, जितना भी हो सकता है, a n x to power n. इसमें एन कहलाता है डिग्री, हाईएस्ट पावर। मतलब अगर डिग्री टू होगी तो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, डिग्री थ्री होगी तो क्यूबिक पॉलिनोमियल, डिग्री फोर होगी तो बाई क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। इसका ग्राफ बनाने का सिंपल तरीका क्या होता है? इसका ग्राफ बनाने के लिए डब्बा बनाते हो आप, एक्स की मल्टीपल वैल्यूज लेते हो, एफ एक्स के अलग अलग आंसर्स आते हैं और उनको सपोज ये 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 ऐसे वैल्यूज आ रही हैं, तो आप इनको फ्री हैंड से ज्वाइन कर देते हो, तो आपके पास ग्राफ बन जाता है। इसका मैं कोई फिक्स डोमेन फिक्स रेंज नहीं बोल सकता, डिपेंड करता है फंक्शन पे, जैसा फंक्शन हो। काम बहुत कम आएगा, हाँ ये चीज काम आएगी कि पॉलिनोमियल फंक्शन होता क्या है, कई जगह आगे भी काम आएगा। और आज का आखिरी, इसके बाद जो दूसरे फंक्शंस है, modulus function, greatest integer function, signum function, ये अगली क्लास में मैं कराऊंगा। आज का लास्ट इसको बोलते हैं रैशनल फंक्शन।
रैशनल फ़ंक्शन कौन सा होता है? कोई भी फ़ंक्शन जो इस फॉर्म में हो p x upon q x numerator में भी x की कुछ टर्म्स है डिनोमिनेटर में भी x की कुछ टर्म्स है। इसका डोमेन रेंज कैसे निकालोगे तो मैंने तरीका बताया एफ़ एक्स को वाई लोगे सिंप्लीफाई करोगे, वही तरीका है। ग्राफ बनाने के लिए क्या करोगे? अगेन जो अभी हमने पॉलिनोमियल फ़ंक्शन में किया x f x multiple values निकालोगे मल्टीपल आंसर्स आएँगे। इसमें बस हाँ ये ध्यान रखना होता है कि डिनोमिनेटर ज़ीरो नहीं हो सकता। वो तो ऑब्वियस ही बात है, उसी से ही हमारा क्या निकलता है डोमेन तो आज मैंने आपको चार तरह के फ़ंक्शन बताए। फ़ंक्शन का बेसिक मतलब क्या है? ग्राफ का चार तरह के ग्राफ बताए। ग्राफ का बेसिक मतलब क्या होता है? ग्राफ से भी आप डोमेन एंड रेंज निकाल सकते हो। एक्स प्रोजेक्शंस क्या देती हैं? डोमेन। वाई प्रोजेक्शंस क्या देती हैं? रेंज। दोबारा एक्स प्रोजेक्शंस क्या देती हैं? डोमेन। वाई प्रोजेक्शंस क्या देती हैं? रेंज। सबसे पहले मैंने बताया कांस्टेंट फ़ंक्शन, जिसकी वैल्यू हमेशा सेम रहे उसको बोलेंगे कांस्टेंट फ़ंक्शन। जिसकी वैल्यू एक्स हो, f x equal to x, इसको बोलते हैं आइडेंटिटी फ़ंक्शन। काम आएगा, इस चैप्टर में काम आएगा। X की वैल्यू वन तो एफ़ एक्स वन, एक्स की वैल्यू टू तो एफ़ एक्स टू, इसको क्या बोलते हैं? आइडेंटिटी। तीसरा पॉलिनोमियल फ़ंक्शन, जिसमें x की मल्टीपल पावर्स हो, साथ में कॉन्स्टेंट्स हो, वो होता है पॉलिनोमियल। जिसमें डिवीज़न में हो दोनों पॉलिनोमियल फ़ंक्शंस, उसको बोलते हैं रैशनल फ़ंक्शंस। तो आज का यही है आपका, आज का होमवर्क कुछ नहीं है, यही सारा रिवाइज करना है आपको अच्छे से, ठीक है? Thank you very much.